आज के वीडियो में हम बात करेंगे Indian economy के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे वो वजह जिससे इंडियन रुपीस बिल्कुल कमजोर पड़ता जा रहा है। पिछले कुछ सालों में इंडियन रुपीस यूएस डॉलर के मुकाबले काफी कमजोर हो गया है। अभी एक डॉलर की वैल्यू 79 रुपीस के आसपास हो गई है। अगर हाई लेवल पे इसको समझे तो if a country imports more than it exports then the demand for the dollar will be higher than the supply and the domestic currency like rupee in India will depreciate against the dollar. The rupee's fall these days is mainly due to high crude oil prices, a strong dollar overseas and foreign capital outflows. Simple भाषा में अगर जाने तो हम दूसरी कंट्री से ज्यादा प्रोडक्ट्स खरीदते हैं और उसके मुकाबले सेल कम करते हैं। इससे इंडियन रुपीस कमजोर होता जाएगा। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इंडियन रुपी के मुकाबले Japan की करेंसी तो वीक है, तो हम लोगों की economy ग्रो कर रही है। One rupees is equal to one point seventy two yen है, लेकिन वो इसलिए है कि Japan के टेक एक्सपोर्ट ज्यादा है और Japan सिर्फ टेक्निकल एक्सपोर्ट पे निर्भर रहता है। लेकिन अगर देखा जाए तो Japan में लोगों की इनकम इंडिया के मुकाबले भी अच्छी है। इशू ये नहीं कि डॉलर के मुकाबले रुपीस लगातार गिर रहा है, लेकिन इशू तो ये है कि इंडिया पर कैपिटा इनकम बहुत ही कम है और इसका कारण टेक इंडस्ट्री और प्रोडक्ट का ऑनरशिप ना होना। इंडिया में ज्यादातर लोग फॉरेन कंपनीज में काम करते हैं और कंपनीज अच्छी रेवेन्यू बनाती है, जिससे कि इंडिया को कम ही फायदा होता है। अगर Japan का एग्जाम्पल ले तो वन यूएस डॉलर की वैल्यू 136 येन है। अब बहुत से एक्सपर्ट ये कहेंगे कि जापानीज economy की हालत तो इंडिया से भी खराब है, लेकिन ऐसा नहीं है। Japan में पर कैपिटा इनकम यानी कि इंडिविजुअल इनकम इंडिया के मुकाबले कहीं ज्यादा है। Japan में पर कैपिटा इनकम अप्रॉक्स 45,000 यूएसडी है, जबकि इंडिया में ये अप्रॉक्सीमेटली 6,000 यूएस डॉलर है। और ये इनकम मंथली नहीं बल्कि ईयरली है, यानी कि एक इंडियन की मंथली इनकम सिर्फ 10,000 आईएनआर है और Japan में एक व्यक्ति को अस्सी हजार रुपए के आसपास मंथली इनकम मिलती है। अगर हाई क्रूड ऑयल प्राइसेस के रीजन को इग्नोर भी कर दे तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इंडिया में lack of motivation towards ownership of products और प्रोडक्ट बिल्डिंग। कुछ लोग ये भी कहेंगे कि why should we reinvent the wheels, और जो प्रोडक्ट्स बन चुके हैं जैसे गूगल, फेसबुक, व्हाट्सएप, उसको फिर से क्यों बनाएं। लेकिन और कोई ऑप्शन भी नहीं है। चाइना और रशिया जैसे कंट्रीज के खुद के सर्च इंजन्स हैं और व्हाट्सएप, फेसबुक एक्सेट्रा यूज नहीं करते। अगर सरकार इंडिया में फॉरेन प्रोडक्ट्स, ऐप या सॉफ्टवेयर को बैन कर दे और इंडिया में ही डेवलप करे तो कुछ इकोनॉमिक ग्रोथ हो सकती है। साथ ही साथ इंडिया में लोगों को भी इसका साथ देना होगा और इंडिया में ही प्रोडक्ट्स डेवलप करने होंगे। चाइना और रशिया जैसी कंट्रीज ने भी यही किया और खुद के प्रोडक्ट्स बनाए और यूनाइटेड स्टेट्स पे डिपेंडेंसी को खत्म किया। लेकिन सच तो ये है कि इंडिया में प्रोडक्ट डेवलपमेंट और खास करके टेक्निकल प्रोडक्ट्स डेवलपमेंट का फॉरेन कंट्रीज पे निर्भरता बढ़ती जा रही है। एक आम आदमी विदेशी कंपनियों के लिए काम करता है और विदेशी कंपनीज इससे अच्छा पैसा बनाती है। दुनिया की टॉप कंपनीज के सीईओ इंडियंस है, लेकिन टॉप कंपनीज के ओनर नहीं, और इससे Indian economy को बहुत फर्क पड़ता है। तो समरी ये है कि इंडिया में आत्मनिर्भरता को बढ़ाना होगा, विदेशी कंपनीज पे निर्भरता को कम करना होगा और एंटरप्रेन्योरशिप को एक नया मोड़ देना होगा।